जी जी। सभी को नमस्कार। अ, मेरा नाम Ajay Yadav है और मैं छतरपुर जिले में लगभग पिछले 22 सालों से निवास कर रहा हूँ और फादर का जब ट्रांसफर हुआ तब से हम लोग यहीं पर हैं। सिवनी जिले से हम लोग यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर जैसे ही आदरणीय श्री भगवान सिंह परमार जी भाई साहब से हमारी भेंट हुई और उसके बाद से जो हमारे जीवन की जो दिशा नहीं थी उस दिशा विहीन मार्ग को एक दिशा मिली। शादी के बाद से जो छोटे मोटे वैचारिक मतभेद थे उनमें भी काफी सुधार आया और हम लोग अपनी शेयरिंग कई बार रख चुके हैं जिसमें हमने बताया भी है कि हम लोग डिवोर्स तक के लिए वहां पहुंच चुके थे और उसके बाद वहां से लौटना, पूरी समझदारी के साथ लौटना, ये एक बड़ा बदलाव, ये एक बड़ा चमत्कार मुझे देखने को मिला है यूएचबी से। ये एक बहुत ही अच्छी विद्या है, जीवन विद्या है, जिसे हम अगर सीखते हैं तो हमारा पूरा जीवन धन्य हो जाता है, हमारी प्रकृति, हमारा परिवार, आसपास का परिवेश। और इसमें जो, जो स्टेप्स हैं वो हमें काफी मदद करते हैं अपने आप को समझने के लिए। तो मैं स्टेप्स के माध्यम से आप सभी के बीच अपनी गति रखना चाहूंगा कि मैं कितना आगे बढ़ पाया हूँ, कितना कुछ सीख पाया हूँ, कितना समझ पाया हूँ। तो अभ्यास एक का जो पॉइंट वन है जिसमें स्वयं चेतन के द्वारा स्वयं को और स्वयं में चल रही कल्पनाशीलता को, भाव विचार को क्या हम देख पाते हैं। तो ये एक लाइन है जिसे बहुत ही साधारण तरीके से लिखा गया है, लेकिन इनके शब्दों को जब तक हम बार बार ना पढ़ें, बार बार हम उसको एक्सप्लोर ना करें, उसको विस्तारित ना करें, तो ये जो एक लाइन है वो केवल लाइन के माध्यम से ही हमारे अंदर उतर आती है, बैठ आती है। लेकिन समझ में ये नहीं आता है कि मैं कैसे अपने आप को देख सकता हूँ, मैं अपनी कल्पनाशीलता को कैसे देख सकता हूँ। बार बार प्रयास करने के बाद भी, आप सभी की शेयरिंग को सुनने के बाद भी ये चीज जहन में नहीं आती। लेकिन जैसे ही हम अभ्यास सत्र करते हैं या कोई परिचय सत्र करते हैं या एफडीपी करते हैं, फेस टू फेस हम किसी वर्कशॉप में जाते हैं, जब वहां पर बिठाल कर सामने से हमें अभ्यास करवाया जाता है, जो अभी हमने परिचय सत्र किया परिवार सहित भीलवाड़ा राजस्थान में, तो वहां पर मुझे बहुत ज्यादा मेरी गति में एक रफ्तार सी आई और वहां पर ये जो स्टेप्स के जो पॉइंट्स हैं इनके मैं शब्दों को बड़ी गंभीरता से अब देख पाता हूँ, उनको एक्सप्लोर कर पाता हूँ। और जहाँ पे भी थोड़ी सी दिक्कत आती है तो नौगांव में जो यूएचबी लिविंग सेंटर है, वहाँ पर आदरणीय भगवान सिंह भाई साहब हैं, भाभी जी हैं, वो हमारी मदद करती हैं। एक एक शब्द में इतना विस्तार है कि उसको लेकर आप उस पर बात कई घंटों कर सकते हैं। तो ये मैं देख पाया पहले पॉइंट में कि हमारी जो कल्पनाशीलता है, हम जो सोच रहे हैं उसमें आखिर चल क्या रहा है, और जैसे ही हम कोई चीज चलाते हैं तो उसके पीछे हमारा जो भाव है वो भी हमें बिल्कुल स्पष्ट हो पाता है। जैसे कि एक उदाहरण हमें बताया गया था कि आप कभी भी किसी बस में जा रहे हो और वहां का जो ड्राइवर है वो बस चलाने में अपनी पूरी सजगता से ध्यान देता है और कंडक्टर पूरी ध्यान से सभी से टिकट और पैसे वसूल करता है। लेकिन यदि वो किसी कारणवश भूल जाए, हमसे पैसे ना ले पाए, तो उस दौरान हमारी कल्पनाशीलता में क्या-क्या चलने लगता है। और यदि वो स्टॉप आ जाए और हम उतरने को हों और अचानक ही वो हमें रोक कर पूछ ले कि आपका पेमेंट नहीं हुआ है, आपका टिकट नहीं हुआ है, तब क्या विचार चलते हैं। तो इस उदाहरण से बहुत अच्छे से समझ में आया कि हमारी कल्पनाशीलता में क्या चल रहा है और उसके पीछे हमारे भाव क्या है। और दूसरा पॉइंट है जिसमें लिखा है, स्वयं में सहज भाव है, स्वभाव, मानवीय स्वभाव के अनुरूप भावों को क्या हम देख पाते हैं, हम इन भावों को, निरंतरता को क्या बनाए रखना चाहते हैं, क्या वो भाव हमारे लिए सहज है या असहज है, जो भाव विचार हमारे में चल रहा है क्या हम उसे बनाए रखना चाहते हैं। तो पहला ही स्टेप से ये दूसरा स्टेप कनेक्ट करते हैं। तो बिल्कुल मैं कहना चाहूंगा कि उस एक जो बस वाली इंसिडेंट है उसको हम यदि सब में रखकर देखें, कई सारी घटनाएं सबके साथ अलग-अलग होती हैं, तो वो कल्पनाशीलता में हम कितने अपने आप को बहुत आराम में रख पाते हैं, या हम उससे असहज है, या वो जो विचार हमने चलाया है वो उसको रख के हम बहुत ही सहज महसूस कर रहे हैं। तो ये पॉइंट जो टू है वो स्टेप वन से ही निकला है, ये मैं समझ पाया हूँ। तीसरा है, इन सहज भावों के साथ हम संगीत में हैं, आराम में रहते हैं, सुखी रहते हैं। तो यदि हम उस विचार को चलाते हैं जिससे हमें सुख पहुंचे, निरंतर सुख पहुंचता है, तो फिर हम कह सकते हैं कि हम सुखी हो रहे हैं। और यदि हम उस विचार को चलाकर थोड़े समय के लिए सुखी हैं, थोड़े समय के लिए हमें कुछ लाभ मिलता है, लेकिन कहीं हमारे मन में एक असमंजस है, एक दुख है, तो हम कह सकते हैं कि हम दुखी ही हैं। क्योंकि क्षणिक सुख सुख नहीं माना जा सकता, जो अनवरत जारी रहे, निरंतर चलता रहे, वो सुख है।
अगले स्टेप में जो चौथा है उसमें लिखा है, मुझमें कौन सा भाव चले इसका निर्णय मैं स्वयं लेता हूँ। इस अर्थ में अपने सुख दुख के लिए मैं जिम्मेदार हूँ, पूरी तरह से सौ प्रतिशत जिम्मेदार हूँ। दूसरे की शिकायत से हम मुक्त हो पाते हैं और अपने में परिमार्जन के लिए, सुधार के लिए पर हो पाते हैं। तो ये भी पहले बहुत कम मुझे समझ में आता था कि इसका निर्णय क्या होता है, कैसे हम कह पाते हैं कि जो हमें विचार चले, जो भाव चले, वो हम चला सकते हैं, उसका निर्णय हम ले सकते हैं। तो जो वहाँ पर सेशंस होते थे मोती भैया, वहाँ पर राजस्थान भीलवाड़ा में हमको जब बैठाल के आँखें बंद करके हम लोग उसका ध्यान करते थे, तब भी दो तीन दिन तो समझ में नहीं आया, लेकिन तीन दिन के बाद काफी कुछ एक गति सी बनी कि जो हम, हमारे अंदर कई सारी कल्पनाशीलता दौड़ती थी, कई सारे विचार दौड़ते थे, हम कई सारे निर्णय लेने को भी बहुत जल्दी तैयार रहते थे। तो इन सारे उथल पुथल में, इन सारे कल्पनाशीलताओं में एक ठहराव सा वहाँ आया। जो हमारा इमेजिनेशन था वो करीब एक मिनट में करीब पचास साठ जगह हम लोग सोच लेते थे, और वो जो जंपिंग थी विचारों की, भावों की, फिर उनमें कमी आना शुरू हुई। तो मेरे लिए बहुत एक्साइटमेंट का वो पल था जब मैंने अपनी बात वहाँ सभी लोगों के साथ अभ्यास सत्र में शेयर की कि ये एक बड़ा अनुभव मुझे आज प्राप्त हुआ है कि मेरी जो कल्पनाशीलता की जंपिंग थी, काफी सारी चीजें मैं सोचता था, एक मिनट के अंदर मैं पूरे विश्व का भ्रमण करके आ जाता था। वो दिमाग को भी जो परेशानी होती थी, मेरी कल्पनाशीलता जो भागती थी, उसमें एक बहुत ही बारीक तरीके से मैं देख पाया कि मुझे अब अपने कल्पनाशीलता में चलाना क्या है, मुझे अब सोचना क्या है, मेरे अंदर ज्यादातर चलना क्या चाहिए। ये जो बाहरी दुनिया है इसमें इतना क्यों हमारा जो कल्पनाशीलता है वो क्यों इतनी घूम रही है। और ये मैं कह सकता हूँ कि सौ प्रतिशत जिम्मेदारी हमारी ही रहती है, और जो हमारी जो शिकायत करने का भाव रहता है दूसरों के लिए, हम हमेशा तैयार रहते हैं कि अपना, अपना भी जब हमसे कोई गलती हो जाती है तो हम दूसरे पर उसको आरोपित कर देते हैं कि इनके कारण हुआ है। तो इससे मैं काफी दूर होने की कोशिश कर रहा हूँ। लगभग कह भी सकते हैं कि इतनी गति बनी है कि प्रतिक्रिया देने से पूर्व ही हम लोग रुकते हैं, सोचने लगे हैं, तो परिमार्जन इसमें हो पा रहा है। अगले स्टेप में मैं कहना चाहूंगा, निर्णय लेने का आधार समझ है या मान्यता।
जब समझ के आधार पर या हम जब भाव का निर्णय करते हैं तो सही है, सहज भाव का निर्णय कर हम आराम में रहते हैं और मान्यता के आधार पर भाव का निर्णय करते हैं तो निश्चित ही हम आराम में रहेंगे या परेशान रहेंगे, इस बात की कोई गारंटी नहीं होती है। इसलिए अपने में समझ को सुनिश्चित करने की आवश्यकता महसूस होती है। समझदारी से लिया गया जो निर्णय है उसमें थोड़ा सा वक्त लगता है, क्योंकि समझ हमारे अंदर है या उसे हमें जो उसे बिल्डअप करना है, उसे बनाना है, क्योंकि जो मान्यताएँ हैं वो इतनी गहरी हैं कि हम सोचते ही नहीं हैं, विचारते ही नहीं हैं और सीधा डिसीजन ले लेते हैं, निर्णय कर लेते हैं। तो इन स्टेप्स के ये जो पांचवा स्टेप है इसमें मुझे काफी हेल्प मिली कि आपको कोई कुछ कहता है या आपके साथ कोई घटना होती है और वहाँ से वो घटना कितनी बड़ी हो सकती है, ये पांचवा स्टेप में बहुत मदद करता है कि हम उस घटना को अपनी समझ के आधार पर सोच विचार कर छोटा कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, ना कि मान्यता के आधार पर कि उसने हमें ऐसा कहा है तो हम उसके बदले में इससे ज्यादा कह सकते हैं, ईंट का जवाब हम पत्थर से दे सकते हैं। तो ये मान्यता है, तो ये काफी ज्यादा हमारी स्थिति को बिगाड़ती हैं, परिवार को खराब करती हैं, समाज में भी हम एक अलग ही छवि से प्रस्तुत हो जाते हैं और हमें पता ही नहीं चलता कि हम कब इतने बुरे हो गए, इसके पीछे जिम्मेदार भी हम दूसरों को ठहराते हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण मुझे पांचवा स्टेप इसमें समझ में आया। छठवें स्टेप में मैं कहना चाहूंगा कि संबंध व्यवस्था सहअस्तित्व का भाव ही मुझे सहज स्वीकार है। ये केवल एक पढ़ने में एक शब्द थे कि संबंध में रहना है, माता पिता संबंध, पति पत्नी संबंध, भाई बहन का संबंध, तो ऐसे ही हम इसको समझते थे। और व्यवस्था तो वो अपनी पारिवारिक व्यवस्था को समझते थे। सहअस्तित्व तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि समझ में ही नहीं आता था। लेकिन अब लगातार जब हम शेयरिंग सुन रहे हैं, मॉर्निंग सेशन से जुड़ रहे हैं और हमारा जो नौगांव में लिविंग सेंटर है वहाँ पर पारिवारिक सभाएं होती हैं, उनको सुन रहे हैं, साप्ताहिक सभा होती है उसमें जुड़ रहे हैं, कई सारे ऐसे वहाँ कार्यक्रम होते हैं जिनको वीडियो रिकॉर्ड करने का, छोटी मोटी एडिटिंग करने का हमें जो अवसर मिलता है, इन कामों को करने में एक बहुत ही अच्छा सुकून मिलता है, अपने आप को अच्छा लगता है। और वहीं दूसरी ओर जो ये सांसारिक कार्य हैं इनको करना एक दायित्व समझ में आता है, एक ड्यूटी समझ में आती है। लेकिन जब हम ऐसे काम करते हैं जिसमें परोपकार हो, लोगों को सुख पहुंचे, लोगों तक सही समझ पहुंचे, तो ऐसे कामों को करने में एक बहुत विशाल मन होता है। मैंने ऐसा ये महसूस किया है।
और नहीं रहना चाहते हम विरोध में, अव्यवस्था में, संघर्ष में। सभी को संबंध में, व्यवस्था में और सहअस्तित्व में रहना पसंद है, लेकिन संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व की परिभाषा भी कितनी बड़ी है, कितनी गंभीर है, ये भी एक समझने की बात है। सातवें स्टेप में मैं कहना चाहूँगा कि इस क्षण निर्णय पूर्वक अपने भाव को संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व के भाव में अर्थ में सुनिश्चित कर मैं सुखी होता हूँ। हर क्षण ऐसा सुनिश्चित कर मैं निरंतर रूप से सुखी रहता हूँ। संबंध, व्यवस्था, सह अस्तित्व को संपूर्णता में समझने के आधार पर हमारा भाव सहज रूप से संबंध, व्यवस्था, सह अस्तित्व के अर्थ में होता है और हम निरंतर सुखी होते हैं। और मैं अब ये देख भी पा रहा हूँ कि मैं अब हर क्षण संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व को देखने में सक्षम हूँ। मैं ये कह भी सकता हूँ कि अब मुझे पूरी सृष्टि, पूरा हमारा संसार में संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व दिखता है। और बहुत ही कम ऐसे क्षण होते हैं, क्योंकि मैं पत्रकार हूँ तो मुझे काफी लोगों से मिलना पड़ता है। तो यदि मैं एक दिन में पाँच लोगों से मिलता हूँ तो एक ही होगा शायद इन एवरेज पूरे मंथ में एक या दो, कि जब हमें लगता है कि इनसे हमारा संबंध नहीं हो पाया, इनसे हमारा व्यवस्था में हम बात नहीं कर पाए, इन्हें हम सहअस्तित्व में नहीं देख पाए, नहीं समझ पाए या नहीं समझा पाए, तो उसमें भी एक शिकायत नहीं रहती। अब लगता है कि अब मैं उसके परिमार्जन में क्या उनकी मदद कर सकता हूँ, कितनी हेल्प कर सकता हूँ। तो ये अभ्यास एक में मैंने अपनी इतनी बात रखी। समय काफी ज्यादा हो रहा है तो मैं और शीघ्रता से अपनी बात रखने की कोशिश करता हूँ। अभ्यास दो में जो मैं है और बॉडी है उसके बीच होने वाले आदान प्रदान को देखने की यहाँ पर बात की गई है, जिसमें पहला पॉइंट है जिसमें बताया गया है कि मैं हूँ, शरीर है, यह दोनों अलग-अलग वास्तविकता है। तो काफी बार हमने शेयरिंग की है, इसे बोला भी है, लेकिन उसके बोलने में और अभ्यास सत्र के करने के बाद, परिचय सत्र करने के बाद, या एफडीपी में आपने जो समय दिया है, इन शब्दों में गहनता से आपने पूरा एक एक दो दो घंटे इनको समझा है, तो हम बहुत अच्छे से इसको रख पाते हैं, आत्मा से कह पाते हैं कि अब मैं देख पा रहा हूँ कि सेल्फ अलग है और बॉडी अलग है। दूसरे पॉइंट में मैं कहूँगा कि मैं और शरीर के बीच सिर्फ सूचनाओं का आदान प्रदान हो रहा है और जो भी हम बाहरी संकेत इसमें देखते हैं, अलग-अलग इसमें अध्ययन करते हैं। ये यहाँ पर बिल्कुल समझ में आता है कि हमारा जो सेल्फ है और बॉडी है, उनके बीच में जो बाहरी सूचनाएँ होती हैं उनका सिर्फ आदान प्रदान ही हो रहा है। आगे मैं कहूँगा शरीर को क्या संकेत देना है, किस संवेदना को पढ़ना है, इसका निर्णय मैं ही लेता हूँ। ये बिल्कुल सत्य है, क्योंकि शरीर को जो भी संवेदनाएँ मिलती हैं, जो भी रस मिलता है, जो भी गंध मिलती है, जो हम रूप देखते हैं, उसका, उसके बाद जो हम सेल्फ हमारा जो बॉडी को ऑर्डर करता है, ये अब मैं देख पा रहा हूँ। अगले पॉइंट में है, मैं संवेदना से अलग होते हुए भी संवेदना को पढ़ पाता हूँ और मैं शरीर से अलग हूँ। ये बहुत ही छोटी सी लाइन है, लेकिन बहुत ही गंभीर है, क्योंकि इसमें हम अपनी संवेदना को, अपनी बॉडी को और अपने सेल्फ को, इन तीनों को हम देख पा रहे हैं कि ये अलग-अलग है। अगले पॉइंट में बताना चाहूंगा मैं कि संवेदना से अलग होते हुए भी संवेदना को पढ़ पाता हूँ, मैं शरीर से अलग हूँ। अगले पॉइंट में बाह्य परिस्थिति का प्रभाव शरीर तक पहुंचता है, उसमें निर्णय पूर्वक मैं पढ़ पाता हूँ, उसे अर्थ देता हूँ, लेकिन उसमें हम प्रतिक्रिया पूर्वक प्रस्तुत हो रहे हैं या जिम्मेदारी पूर्वक प्रस्तुत हो रहे हैं। तो ये पांचवें स्टेप में मैं कहना चाहूंगा कि हमें जिम्मेदारी पूर्वक प्रस्तुत होने की एक दिशा मिली है। बाह्य परिस्थिति का शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, मेरा निर्वाह प्रतिक्रिया पूर्वक होता है या परतंत्रता पूर्वक होता है। बाह्य परिस्थिति हमें कोई कुछ कह देता है या हमारी कोई पुराने संस्कार हैं, उसके आधार पर हम उसे जोड़कर प्रस्तुत होते हैं, या कोई मान्यता के आधार पर हम प्रस्तुत हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमारी जो बाह्य परिस्थिति के कारण हमारा जो निर्वाह होता है वो पुरानी मान्यता के आधार पर होता है। यहाँ पर मैं इसको इतना कह पाऊंगा। आगे है, संवेदना को पढ़ने के आधार पर बाहर की घटना, दूसरे का व्यवहार का आकलन भी अब मैं सही सही कर पाता हूँ। उन्होंने क्या कुछ कहा है, उस, उसके कहने पर उनके शब्दों को ना पकड़कर उनके पीछे के भाव को देखने की कोशिश हम करते हैं, उसका आकलन करते हैं।
आगे मैं अपने शरीर की स्थिति का आकलन करता हूँ, जिसमें शरीर की कोई घटना, संवेदना, शरीर के बारे में काफी कुछ हमने अभी सीखा है परिचय सत्र में, जिसमें सेल्फ के बारे में और बॉडी के बारे में विस्तार से बताया गया। और अंत में मेरा होना शून्य के सहअस्तित्व में बना हुआ है, मैं निरंतर क्रियाशील हूँ, शरीर का होना भी शून्य के सहअस्तित्व में बना हुआ है। और ये जो शून्य है, इसको अभी मैं बहुत ही सहजता से नहीं कह पा रहा हूँ, क्योंकि शून्य भले ही एक छोटा सा शब्द हो, लेकिन इसको समझना अभी जरूरी है, तो मैं इसको अच्छे से समझूँगा, फिर अपनी बात रख पाऊँगा। तो अभ्यास एक और अभ्यास दो में मैं इतनी ही बात अपनी कहता हूँ। और सुख स्वभाव है या प्रभाव, इन बिंदुओं पर मैंने अपनी स्पष्टता अभी जाहिर कर ही दी है। और हम और हमारा परिवार एक कमिटमेंट में तो पहुँचे ही हैं कि अब जितने भी शिविर होंगे हम उनमें जाएँगे, हमारा पूरा परिवार वहाँ पर अपनी बात रखेगा और अपने लिए और समाज के लिए भागीदारी में ज्यादा से ज्यादा वक्त हम अपनी पॉजिटिव पत्रकारिता के माध्यम से निकाल ही रहे हैं। और लगभग चार से पाँच घंटे जो वर्किंग टाइम होता है, उनमें हम चार से पाँच घंटे तो निकाल ही लेते हैं कि अपनी बात को हम किसी एक व्यक्ति के साथ आराम से रख पाए, उसे हम बता पाए जितनी हमारी गति है उसके बारे में उसे समझा पाए। और आप सभी का मैं धन्यवाद करता हूँ जो मॉर्निंग सेशन में आप सभी लोग हमारी गति को बढ़ाने का प्रयास करते हैं और सभी की शेयरिंग सुनने के बाद हमारी गति में जो लगातार वृद्धि हो रही है, और कृतज्ञता और धन्यवाद है आदरणीय भगवान सिंह भाई साहब के लिए, भाभी साहब के लिए और गुरुजी श्री गणेश जी बगड़िया सर के लिए। अगली आवाज हमारी धर्मपत्नी श्रीमती Mohini Yadav ji की, वो भी अपनी बात रखेंगी। जी।
जी, सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम Mohini Yadav है और मैं श्री भगवान सिंह भाई साहब के माध्यम से यूएसबी से जुड़ी हूँ और सुबह का सेशन अटेंड करती हूँ। और मैं इस बार का पहला शिविर है जो भीलवाड़ा में हुआ था, मैं अपनी फैमिली के साथ वहाँ गई थी। तो मैं अभ्यास एक की बात करती हूँ।
चेतन इकाई जीवन। स्टेप वन, अपनी कल्पनाशीलता पर क्या चल रहा है ये मैं अभी देख पा रही हूँ। पहले ऐसा नहीं था, इच्छा, विचार, आशा, तो ये मैं समझ पा रही हूँ। क्या भाव विचार चल रहा है इस पर भी मेरा ध्यान जाने लगा है। स्टेप थ्री, सहज या असहज है, सुखी है या दुखी है, तो इसे भी मैं देख पा रही हूँ। पहले नहीं समझ में आता था कि क्या सहज है क्या असहज है। और ऐसे उदाहरण की बात करूँ कि किसी का फोन आना, तो उतने में ही हम समझ जाते हैं कि अभी इनका फोन आएगा, तो हम उससे अंदाजा लगा लेते हैं कि अब इनसे हमें सुखी अच्छी बातें करेंगी या कोई ऐसी बात होगी जिससे हमें मदद मदद के लिए बोलेंगी, तो उससे हम अंदाजा लगा लेंगे कि इनके फोन से क्या हम सुखी हैं या दुखी हैं, तो ये मैं आप समझ पा रही हूँ। इन सब भाव विचार को चलाने का निर्णय भी मेरा है, इस पे भी मेरा ध्यान जाने लगा है, क्योंकि जब निर्णय हमारा है तो हम सुख में होना चाहिए। और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि निर्णय लेने के बाद हम दुख में होते हैं, या तो हमारा निर्णय सही नहीं होता है इसलिए हम दुखी हैं, तो इसको भी मैं देख पा रही हूँ। स्टेप फाइव, इन भाव विचार को जिन्हें मैं निर्णय पूर्वक चलाती हूँ, इन्हें चलाने का आधार क्या है, समाज या मान्यता, तो इसे भी मैं समझ रही हूँ। यदि कभी हम मान्यता के आधार पर देखें, जैसे बुंदेलखंड में बात करें कि बारिश नहीं होती है, लोग पूजा पाठ करते हैं, शंकर जी बनाते हैं, तो कभी-कभी बारिश हो जाती है और कभी नहीं होती है, तो कभी लोग सुखी होते हैं और कभी दुखी होते हैं। तो अगर हम मान्यता के आधार पर देखेंगे तो सुख कभी मिलेगा और कभी नहीं मिलेगा, तो इसको मैं समझ पा रही हूँ। स्टेप सिक्स में हमें सह स्वीकार क्या है, संबंध या विरोध, तो इसे मैं, जैसा कि मैं पहले भी अपनी शेयरिंग में बता चुकी हूँ कि हमें पहले यही नहीं पता था, हम संबंध की बात करें तो सिर्फ हम अपनी फैमिली से ही रखती थी कि हमारी फैमिली में है जितने लोग हैं उनसे ही हमारा संबंध रहता है। और जब हम संबंध में रहते हैं तो विरोध वहां नहीं रहता है, व्यवस्था अपने आप बन जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है, फैमिली के अलावा भी संबंध मानव का मानव से होना चाहिए, ये बात मैं समझ रही हूँ। और जहाँ भी हमारा संबंध मानव से मानव का होता है तो वहाँ व्यवस्था अपने आप बन जाती है, इसको मैं देख पा रही हूँ। स्टेप सात, मेरा यह मानना है कि संकल्प है कि मुझे व्यवस्था सह अस्तित्व को समझना है और अपने जीवन को आगे बढ़ाना है, वो भी सुखी, निरंतर सुख में रहना है, तो इसे भी मैं समझ पा रही हूँ। और अभ्यास दो की बात करती हूँ, जड़ शरीर जड़ इकाई को समझना। तो पहले मैं स्वयं को स्वयं से नहीं देख पाती थी, अब ऐसा नहीं है, अब मैं स्वयं से स्वयं को देख पा रही हूँ, समझ पा रही हूँ, इस पे भी मेरा ध्यान जाने लगा है। और स्वयं से शरीर को देखना, पहले ये भी मुझे पता नहीं था कि स्वयं से शरीर को देखना क्या होता है, तो इस पे भी ध्यान जाने लगा है, इसको मैं देख पा रही हूँ। शरीर और जीवन के बीच में सूचना का आदान प्रदान हो रहा है। निर्णय तो मेरा ही है, सूचना पढ़ने का ना पढ़ने का चॉइस भी मेरी है, इसको भी मैं देख पा रही हूँ और समझ पा रही हूँ कि मैं स्वतंत्र हूँ, क्या मुझे मेरी ही चॉइस है, क्या मुझे पढ़ना है क्या मुझे नहीं पढ़ना है, तो ये मैं समझ पा रही हूँ। मैं संवेदना हूँ या मेरे और संवेदना के बीच दूरी है, तो इस पर भी मेरा ध्यान जाने लगा है कि मैं मेरे और संवेदना के बीच दूरी है, इसे मैं समझ पा रही हूँ। संवेदना के स्रोत और मेरा निर्वाह, इसकी बात करूँ, जैसे मौसम का प्रभाव, ठंडी है गर्मी है, तो इस पे मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि जैसे मैं सेल्फ और बॉडी को देख रही हूँ कि सेल्फ और बॉडी दोनों अलग-अलग चीजें हैं। सेल्फ की बात करूँ तो सेल्फ को मौसम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन बॉडी को पड़ता है। जब हमें ठंडी लगती है तो हम गर्म कपड़े पहनते हैं, जब हमें गर्म गर्मी लगती है तो हमें एसी की जरूरत होती है। तो सेल्फ और बॉडी को भी मैं समझ रही हूँ कि इनकी जरूरतें भी अलग-अलग हैं, इसको भी मैं देख पा रही हूँ। और इससे मैं जो संवेदना मिलती है उसको भी मैं देख पा रही हूँ। मेरे और विचारों में कल्पनाशीलता से संवेदना को अर्थ देना और सही समझ से निर्वाह करना या मान्यता से, तो मैं यही भी समझ पा रही हूँ कि यदि हम मान्यता से उसे जोड़ेंगे तो मान्यता का कभी हो जाता है, कभी मान्यता नहीं होती है, तो उसमें हम सुख और दुख, सुखी और दुखी होते हैं। लेकिन यदि हम सही समझ के आधार पर देखेंगे तो निरंतर सुख में रहेंगे, इसको भी मैं कहना चाहूँगी। और एक शून्य की बात करें तो पहले जब मैंने पहली बार मॉर्निंग सेशन में ये शून्य सुना था तो मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये शून्य क्या है। तब मैंने भाभी श्री मती अरुणा परमार जी से पूछा कि भाभी ये आज के सेशन में जो शून्य की बात हो रही है इसको मैं समझ नहीं पा रही हूँ। तो तब भाभी ने बताया कि शून्य है वो जीवन है, शरीर भी शून्य में है और जीवन भी शून्य में है, और शून्य से ही शुरू होता है और शून्य पर ही खत्म होता है। तो इतना तो मैं समझ गई हूँ, लेकिन इसको और आगे समझने का मैं प्रयास कर रही हूँ। मैं जैसे कहना चाहूँ कि जैसे मैं स्वयं को स्वयं से देख पा रही हूँ, निरंतर सुख में रहना है या दुख में, ये मैं ये भी अभी स्पष्टता बहुत अच्छे से हुई है मेरी। और संबंध की बात करें तो जरूरी नहीं हमारा फैमिली से ही संबंध हो। जैसे कि मैं <clears throat> आज मैं मास्टर ट्रेनर हूँ, जॉब करती हूँ, तो मैं गाँव में ट्रेनिंग देने जाती हूँ। तो मेरी थोड़ा सा हैबिट है, मैं सभी को भैया दीदी या जो भी वहाँ लोग होते हैं तो उनसे भाभी दीदी करके ही बात करती हूँ, मैडम सर नहीं बोलती। और मेरे साथ एक जो दूसरी मैडम गई थी तो उनको ये अच्छा नहीं लगता कि हम सभी से भाई और दीदी ये क्या है, ये हमारे घर वाले तो है नहीं है, तो वो सर मैडम करके बोलती हैं। और वहीं वो अपनी मैडम के चक्कर में अगर उनको थोड़ा सा गुस्सा आता है तो वो दिखा देते हैं मैं मास्टर ट्रेनर हूँ, मैं आपके यहाँ ट्रेनिंग देने आई हूँ। तो ऐसे में मैंने देखा है कि जो काम लोग कर देते थे वो फिर नहीं करते कि अब आप मैडम ही बन जाइए। और मैंने ये देखा है कि जब भी मैं किसी गाँव में जाती हूँ, वॉलेंटियर हूँ या वहाँ के हूँ, मैं उनसे बोलती हूँ नहीं भैया आपकी ही जिम्मेदारी है, आपको ऐसा करना है, दीदी आप कर देंगी। तो कभी भी ऐसा नहीं हुआ है कि मेरे पहुँचने से किसी ने मेरा सहयोग ना किया हो, वो कोई भी हो, महिला हो, पुरुष हो या कोई भी हो, मुझे पूरा सहयोग मिला है। तो जब जरूरी नहीं है कि हमारे यहाँ फैमिली नहीं है, हम गाँव में जा रहे हैं, वहां भी हम संबंध मानव का मानव से ही होनी चाहिए। और मुझे लगता है यही मानवता है। तो मैं इसको और सीखने का प्रयास कर रही हूँ। और अभी भी मैंने शिविर में भी काफी कुछ चीजें मोती भैया से सुनी, सीखी। जैसा कि शुरू में था तो हम जब यूएचपी की बात करें सीखते थे तो शुरू में हम सोचते थे कि अरे नहीं हमें ऐसा नहीं करना है, अच्छा बनना है। तो शुरू में हम मैनेज करते थे, जिस चीज को मैंने अभी समझा है तो मैंने मैनेज नहीं करना है, किसी चीज को बदलना नहीं है, ये मैं समझ गई हूँ। क्योंकि लोग ज्यादा दिन मैनेज नहीं कर पाते, आप कितने दिन सब्र करेंगे। वो यही होता था कि एक दिन, दो दिन, आठ दिन, फिर इसके बाद तो वो विस्फोट होता ही था कि भाई मैं तो इतने दिन से कंट्रोल कर रही हूँ, मैंने कुछ कहा भी नहीं सामने वाला से, लेकिन सामने वाला सुधारने का प्रयास नहीं कर रहा है। तो मैंने अब ये समझा है कि कुछ भी मैनेज नहीं करना है, जो अपने जीवन में निरंतर सुख चाहिए तो इसको हमें जीने में आना चाहिए, ये भी मैं समझ पा रही हूँ। और इसके यूएचपी के कारण मेरे बच्चों में, फैमिली में, मेरे पतिदेव में का भी प्रभाव है। हम लोग सुखपूर्वक रह रहे हैं। और जब भी किसी को लगता है, जैसे हमारे घर में भी भाभी जी ने काफी परिवार सभाएं की हैं, तो कभी भी किसी को कोई लगता है कि आप लोग ऐसा जी रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं, सुख में है, तो उनको भी हम जितना समझ पा रहे हैं उतना ही समझाने का प्रयास करते हैं। और मैं धन्यवाद देना चाहूंगी भाई साहब को, भाभी जी को, मोती भैया को, वंदन भैया को और यूएचबी से जुड़े सभी साथियों को। मैं समय को देखते हुए यही अपनी वाणी को विराम देती हूँ। धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद मोहिनी दीदी और अजय भैया, आप दोनों ने बहुत अच्छे से अपनी बात को रखा। तो अभी भगवान भैया का हैंड रेज है। जी भगवान भैया नमस्ते।
जी दीदी नमस्ते। मेरी आवाज आ रही है?
जी भैया, आवाज आ रही है भैया।
जी जी। तो, बहुत बढ़िया। दोनों लोगों ने शेयरिंग को रखा और ये परिवार भाव से में बहुत चेंज आया है। अजय का जो स्वभाव था पहले से वो दूसरी सेवा करने का स्वभाव तो इनका पहले से ही था, लेकिन उसमें बहुत स्पष्टता नहीं थी। तो जैसे जैसे ये यूएचबी को समझ रहे हैं तो इनमें बहुत स्पष्टता आ रही है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इनने पत्रकारिता को एक नए स्वरूप में ले जाने का काम भी किया है। पहले तो इनका ये रहता था कि जैसे ही पत्रकार होते हैं कि किसी की कमियां खोजना है, किसी में किसी की निगेटिविटी को पकड़ना है और फिर उसे ब्लैकमेल करना है, ये सभी पत्रकारों का रहता है। लेकिन अजय ने इसमें पूरा एक ट्रांसफॉर्मेशन किया और अब ये पॉजिटिव वे में लोगों के पास जब जाते हैं तो अब लोग इनको देख के स्वीकार करने लगे हैं और लोग खुद बुलाने लगे हैं और पॉजिटिव न्यूजें या अच्छी न्यूजें कैसे लाई जाए उसको ये करने लगे हैं। दूसरा ये है कि ये बहुत सी चीजें एक साथ जो करते थे, कई काम एक साथ करते थे, कुछ नाचने से लेके गाने से लेके संगीत से लेके हर जगह पे ये अपना प्रेजेंस देते थे, तो अब उसमें भी ये स्थिर हो पा रहे हैं जैसे जैसे इनकी यात्रा जा रही है। तीसरा ये है कि घर में भी जो आपस में जो अनबन थी वो पूरी तरह से सॉर्ट आउट हुई है और दोनों लोग बच्चों सहित पॉजिटिव वे में ये यूएचबी को समझ रहे हैं, शिविर वगैरह भी कर रहे हैं, अभी कानपुर में भी ये शिविर करेंगे। तो मेरी इनके लिए बहुत शुभकामनाएं। ये हम लोगों के साथ भी मिलके जो यहाँ परिवार मूलक समाज बनाने का या परिवार मूलक एक ग्रुप बनाने का जो काम चल रहा है उसमें इनकी सक्रिय भागीदारी रहती है, मोहिनी की और इनकी। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी नमस्ते अजय जी और मोहिनी जी।
नमस्ते दीदी।
नमस्ते दीदी।
नमस्ते। अ, काफी अ, पहले भी आपकी शेयरिंग सुनी ही है और अ, अभी भी ये जो बात अ, भगवान जी ने, भगवान सिंह जी ने रखी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि पूरा जो एक ट्रेंड चल रहा था, पत्रकार कैसा लिखते हैं,
जी।
जी।
बहुत लोगों ने इंक्लूडिंग हम लोगों ने अखबार पढ़ना ही छोड़ दिया था क्योंकि इतनी ऐसी खबर होती थी जिसके लिए ना कोई उत्सुक ना हो वो पढ़ने के लिए।
जी।
लेकिन आपने वो पूरा ट्रेंड ही बदल दिया कि जो अच्छा हो रहा है उसको सामने लाएं। और ये बहुत ही अच्छी बात लगी कि जो भगवान सिंह जी अभी कह रहे थे कि आपने शुरुआत करी और फिर लोगों ने आपका साथ दिया और सामने आए, कौन सी कौन सी न्यूज़ अच्छी है ना, सबको बताने लायक है, वो आपको अप्रोच कर रहे हैं, तो ये तो बहुत ही बढ़िया हो गया। तो मुझे लगता है इसी टाइप का काम करने की आवश्यकता है जिससे कि इंसान इंसान मतलब हर मानव में ये जो संबंध का भाव है ये और अच्छे से दिख जाए, फैले, तो मुझे लगता है समाज में बहुत बहुत एक तरह से सुंदर बदलाव आ सकता है।
जी।
और उसी के लिए हम सभी प्रयासरत हैं। आप लोगों ने इतना अपने आप को पहले तो संवारा और फिर एक दूसरे का संबंध ठीक ठीक समझ पाए और फिर आगे भी आप सब भागीदारी कर रहे हैं। भगवान सिंह जी का भी बहुत बहुत मुझे लगता है कि इस काम में बहुत बड़ा हाथ है, जैसा कि आपने भी कहा। और ऐसे ही आगे चलना है ताकि एक एक परिवार, एक परिवार समूह बनके और एक जो जो आपने कहा ना पॉजिटिव चेंज लाना, वो हर हर मानव में ये पोटेंशियल है और ये एक बहुत ही अच्छा उदाहरण बन जाता है जिससे कि और लोग, बहुत से लोग प्रेरणा ले सकते हैं।
जी। जी।
हमारा जो भी फील्ड हो, आपका फील्ड पत्रकारिता है, आपने उसमें एक तरह से एक बहुत बड़ा चेंज लाने का प्रयास किया है। इसी तरह मोहिनी जी भी लग गई हैं इस काम में और इतना बड़ा काम कर रही हैं सबके साथ मिलके। तो ये हर एक में ये पोटेंशियल है कि हमारा जो भी फील्ड हो, हमारा जो भी जिसमें भी हमारा स्किल हो, हम उसके माध्यम से पूरे समाज में ये संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व की बात को सामने ला पाए। तो आप दोनों को बहुत बहुत बधाई और बहुत शुभकामना आगे के लिए भी।
जी, धन्यवाद दीदी।
Thank you ji.